Hello Dosto, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल APPRENTICESHIP GUIDE, जिसमें है ऑल अबाउट APPRENTICESHIP TRAINING।
दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक और PERMANENT RECRUITMENT के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये PERMANENT RECRUITMENT निकल गई है National Institute of Technology Delhi की ओर से, जिसको अपन अपन NIT के नाम से जानते हैं, जो कि एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है under the aegis of Ministry of Education Government of India के अंडर में आता है। यानी ये पूर्ण रूप से सरकारी VACANCY इनके द्वारा निकाली गई VACANCIES का नाम यहाँ पे रखा गया recruitment for Non-Teaching Positions और इसके ADVERTISEMENT नंबर है जीरो थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। इसमें दोस्तों कई तरह की VACANCY शामिल की गई है, लेकिन अपन सिर्फ बात उन्हीं VACANCIES की करेंगे जो कि टेक्निकल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड है, जिसमें कैंडिडेट के पास ITI, diploma या क्वालिफ-, डिग्री की क्वालिफिकेशन है, उन VACANCIES के बारे में मैं यहाँ पे फोकस करने वाला हूँ। बाकी और भी कई पदों के लिए VACANCY निकली है, नॉन टेक्निकल के लिए, नॉन टेक्निकल पोस्ट भी यहाँ पे निकली है, जिसमें कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म वो सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो अपन चलेंगे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे और जानेंगे कि इसमें कैंडिडेट्स के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, कैंडिडेट की age limit क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगी, एग्जाम पैटर्न है क्या रहेगा और इसका सिलेबस क्या दिया हुआ है और कैंडिडेट इसका एप्लीकेशन फॉर्म है वो किस प्रकार से सबमिट कर सकते हैं। सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। दोस्तों apprentice training और टेक्निकल सरकारी जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर क्लिक कर नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि वीडियो के माध्यम से आप तक सारी जानकारी पहुंचते रहे। आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, जिस पे भी मैं लगातार आपको अपडेट देता रहता हूं। दोस्तों यदि आप बैंकिंग सेक्टर या अदर फाइनेंशियल सेक्टर से जुड़ी रिक्रूटमेंट्स के लेटेस्ट अपडेट प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे another YouTube channel banking jobs guide को सब्सक्राइब कर लो, जिस पे मैं लगातार बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर से जुड़ी रिक्रूटमेंट्स की लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचाता रहता हूं, जिसका लिंक हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन। दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हो National Institute of Technology New Delhi की ओर से निकाले गए, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में आता है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot N I T Delhi dot A C dot in और पच्चीस एक दो हज़ार चौबीस का इसका नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। Recruitment of Non-Teaching Positions, online applications are invited from Indian national for filling up the Non-Teaching Positions. All India के कैंडिडेट है, इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म है सबमिट कर सकते हैं। ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट निकली गई है, जिसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो उनतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो चुका है। इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने का जो लिंक है अठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस तक एक्टिवेट रहेगा। अब अपन बात करते हैं सबसे पहले तो इसमें इसकी सबसे पहले तो ऊपर इनकी जानकारी दी है, उसके बाद यहाँ पे VACANCIES की डिटेल दी हुई है, सीरियल नंबर दिया हुआ है, नेम ऑफ पोस्ट दिया हुआ है, सेवन्थ पे कमीशन की कौन सी स्केल इनको दी जाएगी, नंबर ऑफ VACANCY दी है और mode of recruitment दी है। तो सबसे पहले तो ये ग्रुप ए की भर्ती है, ये अपन से संबंधित नहीं है, इसलिए अपन इस पर डिस्कशन नहीं करेंगे। ग्रुप डी बी की बात करें तो यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंट की टोटल चौदह VACANCY निकाली गई है, डायरेक्ट इनको रिक्रूट किया जाएगा। पे स्केल यहाँ पे सेवन्थ पे कमीशन के लेवल सिक्स मिलेगी, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये मिलेंगे। यहाँ पे आप देखो कंप्यूटर साइंस की एक कंप्यूटर साइंस की यहाँ पे टोटल तीन VACANCY निकाली गई है। उसके बाद में आप देख सकते हो ये आगे सीसी की है, यहाँ पे दो VACANCY निकाली गई है। उसके बाद में उसके बाद ईसी की भी यहाँ पे तीन VACANCY निकाली गई है। कैटेगरी बाय reservation आप यहाँ पे दे सकते हो। ये ईसी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशंस इंजीनियरिंग और डबल ई का है इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग। फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की यहाँ पे दो VACANCY है, सिविल इंजीनियरिंग की दो VACANCY निकाली गई है। उसके बाद लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की एक VACANCY निकाली गई है। उसके बाद में आगे अपन चलते हैं तो सीनियर टेक्नीशियन ग्रुप सी में अपन आते हैं तो यहाँ पे टोटल छः VACANCY निकाली गई। लेवल फोर में इनको अपॉइंट किया जाएगा। पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार रुपये, इक्यासी हज़ार सौ रुपये यहाँ पे VACANCY रखी गई। सी एस सी की एक VACANCY है, ई सी की एक VACANCY है, डबल ई की एक VACANCY, एम ई की एक VACANCY है, सिविल की यहाँ पे एक VACANCY निकाली गई। फिर सीनियर असिस्टेंट की यहाँ पे दो वैकेंसीज है, इनको सेवन्थ पे कमीशन की पे लेवल फोर में अपॉइंट किया जाएगा। पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये यहाँ पे पे स्केल रखी गई। टेक्नीशियन की यहाँ पे तीन VACANCY निकाली गई, जिसमें सी एस सी की एक है, ई सी की एक है, एम ई की एक VACANCY रखी गई। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे सेवन्थ पे कमीशन के लेवल थ्री दी जाएगी। इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये यहाँ पे कैंडिडेट को पेड किए जाएंगे। जूनियर असिस्टेंट की एक VACANCY यहाँ पे निकाली गई, पे लेवल थ्री इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये रखे गए। लैब अटेंडेंट की बात करें तो यहाँ पे तीन VACANCY है और ऑफिस अटेंडेंट की यहाँ पे चार VACANCY निकाली गई। टोटल बयालीस पदों के लिए VACANCY निकाली गई। उसके बाद अपन बात करते हैं इनकी educational qualifications की, तो सबसे पहले ग्रुप एक की रिक्रूटमेंट के बारे में अपन कुछ नहीं इसमें मैं जानकारी नहीं दूंगा क्योंकि अपन से संबंधित नहीं है। उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट जिसके टोटल चौदह पद है, इसकी मैक्सिमम एज है तीस वर्ष रखी गई, जिसमें S C S T O B C के कैंडिडेट को यहाँ पे छूट दी जाएगी। educational qualification की बात करें तो कैंडिडेट के पास फर्स्ट क्लास या इसको equivalent B B Tech M C की डिग्री होनी ज़रूरी है, या कैंडिडेट के वहाँ फर्स्ट क्लास डिप्लोमा होना ज़रूरी है रिलेवेंट फील्ड में, या कैंडिडेट के वहाँ फर्स्ट क्लास बैचलर की डिग्री साइंस में होनी ज़रूरी है, या कैंडिडेट्स के पास मास्टर डिग्री साइंस में होनी ज़रूरी है पचास परसेंट मार्क्स के साथ। यानी यहाँ पे चार प्रकार की qualifications रखी गई। उसके बाद यहाँ पे रिलेवेंट डिसिप्लिन आप देख सकते हो, तो शॉर्ट फॉर्म सी एस सी का मतलब computer science, computer science and engineering है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर सेंटर सी सी का है, computer science, computer science and engineering, information technology, E C में इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के डिसिप्लिन शामिल है, ई डबल ई में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में मैकेनिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग में सिविल इंजीनियरिंग की यहाँ पे VACANCY खाली रखी गई है। उसके बाद में अपन बात करें लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की, तो इसकी भी तीस वर्ष एज रखी गई। यहाँ पे भी फर्स्ट क्लास आर्ट्स साइंस या कॉमर्स में डिग्री होनी ज़रूरी है। उसके बाद में आगे अपन चलते हैं सीनियर टेक्नीशियन के टोटल छः VACANCY निकाली गई है, जिसमें age limit है तैंतीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसमें S C S T O B C candidate को छूट भी दी जाएगी। educational qualification की बात करें तो कैंडिडेट ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है, साइंस के साथ मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, या कैंडिडेट के पास में ट्वेल्थ पास होनी ज़रूरी है, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ आईटीआई का एक साल का कोर्स होना इसमें ज़रूरी है, या कोई हायर ड्यूरेशन का कोई कोर्स है तो वो कैंडिडेट में एप्लीकेशन फॉर्म वो सबमिट कर सकते हैं। या कैंडिडेट के बाद दसवीं साठ परसेंट मार्क्स के साथ होने ज़रूरी है, दो साल का आईटीआई का यहाँ पे कोई सर्टिफिकेट है तो वो भी कैंडिडेट में एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। या कैंडिडेट के पास में तीन साल का डिप्लोमा रिलेवेंट फील्ड में इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना ज़रूरी है। रिलेवेंट फील्ड और डिसिप्लिन की अपन बात करें तो यहाँ पे वही जो इंजीनियरिंग की डिसिप्लिन है वो दी है। सीनियर असिस्टेंट की दो वैकेंसीज है, यहाँ पे कैंडिडेट वो ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। इसके साथ ही कैंडिडेट की टाइपिंग स्पीड है वो पैंतीस वर्ड पर मिनट होनी ज़रूरी है। कंप्यूटर का नॉलेज इसके लिए रखा गया है। फिर टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे सत्ताईस वर्ष एज रखी गई है। इसमें कैंडिडेट की educational qualification है तो ट्वेल्थ साइंस के साथ पास आउट होना ज़रूरी है, मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, या सीनियर सेकेंडरी है वो पचास परसेंट मार्क्स के साथ होनी चाहिए। साथ में आईटीआई का एक साल का कोर्स होना ज़रूरी है। इसकी हायर ड्यूरेशन का जो कोर्स है वो इस भी इसमें एलिजिबल माना जाएगा। या कैंडिडेट और टेंथ पास आउट होना ज़रूरी है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, और दो साल का आईटीआई का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। या कैंडिडेट के पास में तीन साल का डिप्लोमा इंजीनियरिंग में होना ज़रूरी है। जूनियर असिस्टेंट की एक VACANCY है, इसकी age limit सत्ताईस वर्ष की गई। इसमें भी कैंडिडेट है वो टेन प्लस टू पास होना ज़रूरी है और टाइपिंग स्पीड वो पैंतीस वर्ड पर मिनट होनी ज़रूरी है। लेब अटेंडेंट की बात करें तो यहाँ पे साइंस के साथ सीनियर सेकेंडरी उत्तीर्ण होना ज़रूरी है। ऑफिस असिस्टेंट ऑफिस अटेंडेंट की चार VACANCY है, इसमें कैंडिडेट की एज है सत्ताईस वर्ष और senior secondary candidate pass out होना ज़रूरी है। यहाँ पे जनरल कंडीशंस और इंस्ट्रक्शंस आप देख सकते हो। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैंडिडेट इसमें सबमिट कर सकता है, अदर कोई मोड में एप्लीकेशन फॉर्म अप्लीकेबल नहीं होंगी। इसके लिए कैंडिडेट को समर्थ पोर्टल है उसके ऊपर जाकर W W dot N I T Delhi dot A C dot in के ऊपर जाकर कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकता है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पे एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है। Unreserved O B C E W S candidate के लिए पाँच सौ रुपये रखी गई है। S C S T candidate के लिए और जो physical disable person woman candidate इसमें एप्लीकेशन फ़ीस से मुक्त रखे गए हैं। उसके बाद में यहाँ पे कुछ आगे और भी इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए हैं जो कि एज रिलैक्सेशन से संबंधित है। कैंडिडेट है उनको जो अभी कहीं डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, government organisation, university, public sector undertaking, उनको अपना यदि वो एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करते हैं तो उन्हें एनओसी सर्टिफिकेट पेश करना ज़रूरी है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय पर कैंडिडेट को अपने सारे डॉक्यूमेंट्स है वो पेश करने ज़रूरी है। इसका एप्लीकेशन फॉर्म है भरने की अठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट रखी गई। इंपॉर्टेंट डेट्स आप यहाँ पे देख ही सकते हो। पच्चीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को इसका ADVERTISEMENT रिलीज हुआ था। उनतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस से एप्लीकेशन फॉर्म भरा गया था। अठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट रखी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के संबंध में आपकी कोई क्वेरी हो तो आप यहाँ पे मेल करके और इसको अपनी जो क्वेरीज है उनसे उनके बारे में पूछ सकते हो। इसके बाद कैंडिडेट है तो उनके पास में गुड कम्युनिकेशन स्किल्स है, वो भी होनी ज़रूरी है। S C S T O B C candidate को अपना कास्ट सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे पेश करना ज़रूरी होगा। जिन कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा उन्हीं कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पे ये चीज़ स्पष्ट की हुई है कि only short listed applicant will be called for written test, pro proficient test, interview wherever applicable, यानी जहाँ पे जो लागू है वो उन कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। सबसे पहले तो आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म है सबमिट करना है। एप्लीकेशन फॉर्म की स्क्रूटनिंग की जाएगी NIT DELHI की ओर से। उसके बाद जो एलिजिबल कैंडिडेट होंगे उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे रिटन एग्जाम, इंटरव्यू या प्रोफिशिएंट टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। दोस्तों जिन इसमें जिस कैंडिडेट के पास में I T I, B, B Tech या डिप्लोमा की qualifications है या जिनके पास में ग्रेजुएशन की qualifications है, किसी भी स्ट्रीम में हो तो वो कैंडिडेट इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। ये PERMANENT RECRUITMENT है और इसमें किसी प्रकार का कोई experience है वो कैंडिडेट से नहीं मांगा गया। यदि ग्रुप एक के अपन वैकेंसीज को छोड़ दे तो बाकी वैकेंसीज में यहाँ पे कोई experience है वो नहीं मांगा गया। दोस्तों इसका लिंक तो मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, जहाँ से आप इसको डाउनलोड करके इसको केयरफुली एक बार रीड कर ले। यदि आप सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इंश्योर करते हो तो उसके बाद में एप्लीकेशन फॉर्म वो सबमिट कर दे। इसके बारे में अदर कोई अपडेट आएगी तो मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाता रहूँगा। दोस्तों इस, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करना, कोई क्वेरी हो कमेंट करके बताना। धन्यवाद।